राधे कृष्णा फ्रेंड्स, कैसे हैं आप सब लोग? I hope आप सब लोग अच्छे होंगे, अच्छे रहे, स्वस्थ रहे, मस्त रहे, बहुत बहुत खुश रहते। फ्रेंड्स, आज हम बनाने वाले हैं पराठे, तो वो भी bathua ke paraathe बनाने वाले हैं। तो आपको कई प्रकार से हमने पराठे बनाना आपको बता दिया हुआ है, तो इस बार हम बनाने वाले हैं bathua ke paraathe और बथुआ का ही रायता होगा। और रियली बहुत अच्छा बनते हैं पराठे और हेल्दी तो बहुत होते हैं। अगर जिनको हीमोग्लोबिन की कमी है तो बथुआ का ज़्यादा से ज़्यादा यूज़ करें, बहुत बेनिफिट मिलता है यहाँ पर। तो चलिए आपको दिखाते हैं कि बथुआ हमने अच्छे से धुल के कट कर लिया है। नॉर्मल जैसे कि धुलते हैं कट कर लेते हैं, रफली कट कर लिया है। इसकी जो बीच मोटी मोटी जो स्टेम होंगे उनको आप हटा दीजिए, जिसमें कि आटा लगाने में जो डो होगा बहुत अच्छा स्मूथ डो बनेगा। तो यहाँ पर चलिए आप दिखा दें आपको हमें जो डो बनाना है उसमें से हमें क्या क्या मिलाने वाले हैं। तो यहाँ पर हम मिलाएंगे बेसन, और इसके बाद आप चाहें तो क्या बोलते कम और या ज़्यादा कर सकते हैं। अगर आपके पास बेसन नहीं तो आप बेसन स्किप कर दीजिए, नॉर्मल आटा ही लगा लीजिए। तो यहाँ पर हमने बेसन ले लिया है, लगभग एक से डेढ़ कप बेसन ले लिया है। इसके बाद हम यहाँ पर ले लेंगे मल्टीग्रेन आटा। रियली बहुत अच्छे बनते हैं पराठे। तो फ्रेंड्स, जो लोग मेरी रिक्वेस्ट है, जो लोग मेरे चैनल पे नए आए हैं तो चैनल को सब्सक्राइब कर लें, बेल आइकन को प्रेस कर लें, जिससे कि जब भी मैं कोई वीडियो डालूँ सबसे पहले आप लोगों को नोटिफिकेशन पहुँचे। तो चलिए फ्रेंड्स, यहाँ पर हमने जो आटा था वो हमने डाल लिया। आटा हमने नॉर्मल आटा गेहूँ का नहीं डाला हुआ है, हमने डाला हुआ है मल्टीग्रेन आटा। यहाँ पर ऐड कर लेंगे थोड़ा सा धनिया, हल्दी पाउडर और धनिया पाउडर। इसके बाद यहाँ पर हम आज हम पिसी मिर्च जो मिर्च पाउडर है वो नहीं डालेंगे, चिली पाउडर हम फ्लेक्स डालेंगे, क्योंकि इसका भी बहुत अच्छा टेस्ट आता है। जो फ्लेक्स है बहुत तीखा नहीं है, नॉर्मल तीखा है जो कि आप आराम से खा सकते हैं। इसके बाद हमने ऐड कर दिया ऐसा फोडीरा हींग ऐड कर दिया। देन हमने ऐड कर दिया क्यूमिन सीड्स, जीरा ऐड कर दिया। इसके बाद हम अजवाइन ऐड कर देंगे। अजवाइन को दोनों हथेलियों से रगड़ दीजिए, जिसमें किसी फ्रेग्रेंस है, जो खुशबू है बहुत अच्छे से आएगी। इसके बाद हमने ऐड कर दिया यहाँ पर एक चम्मच नमक, बहुत ज़्यादा ना डालें क्योंकि उस बाद में आप क्या बोल ज़्यादा भी हो सकता है। तो यहाँ पर हमने ऐड कर दिया दो बड़े चम्मच ऑयल। हमने यहाँ पर सरसों का तेल लिया हुआ है, मस्टर्ड मस्टर्ड ऑयल लिया हुआ है। इसके बाद अच्छे से आटे के साथ ही इसको मिला लेंगे। और मिलाने से क्या होगा फ्रेंड्स, आटे के साथ जितने स्पाइसेस हैं वो अच्छे से मिल जाएंगे तो बहुत अच्छा रहता है। इसके बाद ऐड कर लेंगे थोड़ी थोड़ी सी बथुआ ऐड करते जाएंगे और इसके बाद एक साथ नहीं डालेंगे और इसको मिला लेंगे। मिलाने के बाद थोड़ी थोड़ी करके मिलाएंगे जिसमें कि अच्छे से मिल जाए। और पहले से इसमें पानी इसलिए नहीं डालेंगे क्योंकि अगर आप पहले से पानी डाल देते हैं तो ये गीला होता है। तो फ्रेंड्स, जो सरसों है, सॉरी जो सोया मेथी है और वो थोड़ी सी कम मॉइस्चर होता है, इसमें ज़्यादा होता है। मेथी में कम मॉइस्चर होता है, सोया में थोड़ा कम मॉइस्चर होता है, इसमें बहुत ज़्यादा मॉइस्चर होता है। तो यहाँ पर ये देखिए हमने अच्छे से आटे को चम्मच से मिला लिया। मिलाने के बाद थोड़ा थोड़ा सा पानी डाल करके तब इसको लगाएंगे। डो जितना हो सके उतना टाइट डो लगाएं, क्योंकि ये फ्रेंड्स आप इसको जैसे दस मिनट आप अगर इसको रेस्ट करने के लिए छोड़ देते हैं तो आटा इसमें काफ़ी गीला हो जाता है।
तो आपको दिखा दूँ कि ये मैंने गलती करी थी। तो यहाँ पर हमारा आटा लग कर रेडी हो गया, बहुत अच्छा सा डो बनाया हुआ था। इसके बाद मैंने गलती ये करी, इसको किसी काम में बिज़ी होकर दस मिनट बाद हमने बनाया तो आटा हमारा काफ़ी सॉफ्ट हो गया था। लेकिन जैसे ही आप ये गलती ना करें, जैसे आप इसको इस आटा लगाएँ वैसे तुरंत पराठे बनाना स्टार्ट कर दें, क्योंकि बथुआ में जो पानी होता है, मॉइस्चर होता है, बहुत होता है, लगभग लगभग इसमें सेवेंटी परसेंट पानी होता है। इसकी वजह से इसमें मॉइस्चर होने की वजह से आटा ज़्यादा गीला हो जाता है डो आपका। तो चलिए यहाँ पर हमने पेड़े बना लिए। पेड़े बनाने के बाद आपको दिखा दूँ कि जैसे कि हमने पराठे बनाए हुए थे, मेथी के पराठे, तो बहुत अच्छा मतलब कि बने हुए थे और बने भी अच्छे, बहुत वैसे ही अच्छे बने हुए, बट इसका जो डो है, जो आटा है, वो थोड़ा सा गीला हो गया हो गया था। आपको पराठा <laughs> बेलने में ही पता चल रहा होगा। तो कोई बात नहीं, आप हम तो बना लेंगे गीले ही, लेकिन आप लोगों को बताना ज़रूरी था कि ऐसी गलती ना करें। जैसे ही बथुआ के पराठे आप बना रहे हैं तो जैसे आप बनाए तुरंत आटा लगाने के बाद आप इसको बनाना चालू कर दें। फ़िलहाल तो मेरे पराठे तो बहुत अच्छे बने थे, लेकिन जो मुझसे मिस्टेक हुई है वो आप ना करें, तो ये बताना बनता है। तो चलिए इसी प्रकार से हम दो दो तीन तीन पराठे बेल करके रख लेंगे। इसके बाद सेकते हैं तवे में। और ये देखिए बेल रहे तो बहुत अच्छे से, बस हल्के हाथों का यूज़ करें। जैसे आप जो पराठे को गोल करते हैं वैसे हल्के हाथों से करें। अगर आपने ज़रा सा इसमें प्रेस ज़्यादा कर दिया तो वैसे ही चिपकने लगेगा। बहुत हल्के हाथों का यूज़ करें। तो यहाँ पर हमने सारे पराठे बेल कर रख लिए, कम से कम चार पराठे। और यहाँ पर फिर से आपको बता दें कि हमने यहाँ पर फिर से लोहे का तवा लिया हुआ है, आप कोई किसी भी तवे का यूज़ कर सकते हैं। तो रियली पराठे बहुत अच्छे बनते हैं। आपको साथ में ये भी बताते चलें कि जो बथुआ होता है, बथुआ में बहुत आयरन होता है। अगर जिसको किसी, जिस किसी को भी हीमोग्लोबिन की कमी हो रही है वो बथुआ का यूज़ करे। और उसके बाद अभी तो पूरी सर्दियों भर ये बथुआ आपको मिल जाता है। रियली मैं बताऊं, अगर किसी भी प्रकार से रायता, सब्ज़ी या भुजिया या किसी प्रकार, या आप इसका बथुए का जूस पीजिए, आपको हीमोग्लोबिन की कमी है तो चुटकी में ख़त्म होगी। रियली आपकी जो फेस है, जो बॉडी है, एकदम मतलब रेडनेस आ जाएगी। रेडनेस मीन्स एकदम ब्लड बहुत अच्छे से हो जाएगा और ब्लड की कभी कमी भी नहीं होगी। जो जिसको ब्लड की कमी है वो बथुआ का भरपूर मात्रा में यूज़ करे, बहुत बेनिफिट्स मिलता है, सच बताऊँ तो। यहाँ पर ये देखिए हमारे जो पराठे हैं नॉर्मल जैसे सेकना होता है वो हमने सेक लिया। आपको जानकारी भी दे दी कि बथुआ में क्या क्या ऐसे गुण है। इसके बाद हमारे bathua paratha बनकर रेडी हो गया। तो बथुए का रायता भी था। तो यहाँ पर फ्रेंड्स चलिए हम अपना नाश्ता करने जाते हैं। और जो वीडियो है, जो ब्लॉग है, ये संडे का ही वीडियो है, तो आज हमने अपलोड किया हुआ है। और ये देखिए तो पराठे भी बहुत अच्छे करारे, बहुत अच्छे टेस्टी बने हुए थे। तो चलिए फ्रेंड्स अपना ध्यान रखिएगा, अपनी फैमिली का ध्यान रखिएगा और रायते के साथ हम एंजॉय करने वाले पराठा को। Bye, take care, love you all.